Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपको पैनासोनिक कॉर्डलेस में जो मेन फॉल्ट आते हैं उसके बारे में बताऊंगा। अगर आपको मेरा बताने का तरीका अच्छा लगेगा तो please do subscribe and like my channel. Friends, सबसे पहले जो पैनासोनिक कॉर्डलेस में क्या फॉल्ट आता है कि इसका बेस यूनिट और हैंड सेट यूनिट का आपस में जो लिंक है, अगर लिंक नहीं बनता है, मतलब इसमें डायल टोन नहीं आती। अगर आपका कोई भी पैनासोनिक का कॉर्डलेस है उसमें डायल टोन नहीं आ रही है, मतलब इसमें रखने के बाद इसके ग्रीन लाइट तो इसकी आ रही है, ग्रीन लाइट तो इसकी आ रही है, ग्रीन लाइट तो आ रही है, और बेस यूनिट अगर बेस यूनिट ऑन भी हो रहा है, मतलब डिस्प्ले बेस यूनिट पे आ भी रहा है, उधर रखने के बाद इधर लाइट भी आ रही है, लेकिन हैंडसेट में मतलब डायल टोन नहीं आ रही है या आपस में लिंक नहीं अगर इसका मैच हो रहा है, उस केस में आपको क्या करना है, उस केस में आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने इस रिसीवर को उठाना है। रिसीवर को उठा के आपको प्रेस करना है hash one three zero, hash one three zero dial करके हैश वन थ्री ज़ीरो हाँ डायल करके आपने उसके बाद लोकेटर स्विच को फाइव सेकंड के लिए प्रेस करना है। फाइव सेकंड के लिए आप प्रेस करके आपने उसके बाद जो ये हैंडसेट है वापस आपने इस पर रख देना है। लेकिन ध्यान रखिए कि इस पर sorry friends, hash hash one three zero ये डायल होना चाहिए। उस सबसे पहले ये डायल करना है, उसके बाद लोकेटर पे पाँच सेकंड के लिए लोकेटर स्विच प्रेस करना है, उसके बाद इसको 90 सेकंड के लिए आपने इसको बेस पे रख देना है। इससे क्या होगा कि अगर लिंक की वजह से अगर कोई फॉल्ट है, इनमें दोनों में लिंक अगर नहीं पैदा हो रहा है तो इनमें लिंक पैदा हो जाएगा, ये वाला फॉल्ट ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट फॉल्ट क्या है कि इन दोनों में लिंक तो मतलब पैदा हो रहा है लेकिन हैंडसेट में डायल टोन नहीं आ रही है। उसके लिए सबसे पहले आपको दूसरा टेलीफोन लगा के देख लेना है कि लाइन में आपकी डायल टोन है या नहीं है। अगर लाइन में डायल टोन आ रही है, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप क्या है कि आप क्या कीजिए कि इनके जो रिचार्जेबल सेल होते हैं इनकी टू इयर्स लाइफ होती है। अगर आपको कॉर्डलेस दो साल लिए हुए हो गए हैं तो आपको ये रिचार्जेबल सेल हैं, आपको रिचार्जेबल सेल चेंज कर लेने हैं। ये नॉर्मल सेल हैं, ये आपको मार्केट से हंड्रेड रुपीज़ का एक सेल मिल जाएगा। उसके बाद आपने इसके सेल चेंज कर लिए और इसका मतलब पूरा डिस्प्ले बिल्कुल ब्राइट डिस्प्ले आ रहा है और इसका रखने के बाद ग्रीन लाइट भी चल रही है, लेकिन फिर भी डायल टोन नहीं आ रही है। उस केस में क्या करना है आप क्या कीजिए, कोई भी कार्डलेस होगा उसमें सेम ही पैनासोनिक का कार्डलेस होगा, सेम ही पार्ट लगे होंगे। मैं आपको बताता हूँ, सबसे पहले आप इधर लॉक सिस्टम होता है तो आप इधर स्क्रू ड्राइवर इधर फंस डाल के लॉक सिस्टम, पहले तो आप इनके चार नट खोल लीजिए। ये मैंने आपकी सहूलियत के लिए पहले ही इसके चार नट खोल लिए हैं। चार नट आपने खोल लिए, उसके बाद आप इधर लॉक सिस्टम होता है, जैसे ही आप इधर स्क्रू ड्राइवर डालेंगे तो आपको कड़क की आवाज़ आएगी, टक की आवाज़ आएगी। उसके बाद ये लॉक सिस्टम इसके खुल जाएंगे। उसके बाद जैसे ये इसका बेस, अगर कोई आंसरिंग मशीन वाला है, कोई भी सेट है, तो उसका सेम ही फॉल्ट होगा जो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद अंदर बेस स्टेशन में भी इसके नट लगा होगा। आप बेस आपको ध्यान रखना, जिस तरह आप सेट खोल रहे हैं उसी तरह आपको ये सेट बंद करना है। ये मैं अगर कोई घर में भी अगर कोई रिपेयरिंग करना चाहता है, ये मैं उसके लिए भी बता रहा हूँ कि उसको क्या करना है। दो नट लगे होंगे इसके अंदर। अगर कोई बड़ी भी प्लेट है तो ये मैं दो अंदर फॉल्ट बताऊंगा, उन प्लेट में भी यही लगा होगा। उसके बाद आपने बहुत आराम से कहूँगी तो कनेक्टिविटी है, ये चार्जिंग है, आपने बहुत आराम से इस प्लेट को इस तरह कीजिए। उसके बाद आपने देखना है इसके अंदर ये एक फ्यूज़ लगा हुआ है, ये एक फ्यूज़ है येलो कलर का, कोई भी कार्डलेस होगा उसके अंदर ये येलो कलर का फ्यूज़ लगा होगा। क्या होगा, हो, होता है कि एक्सेस करंट की वजह से ये फ्यूज़ है, ये क्या होगा कि ब्रेक डाउन हो जाता है, फ्यूज़ ब्रेक डाउन हो जाता है, ये वाला फ्यूज़ ब्रेक डाउन हो जाता है। अगर मेरे कोई रिपेयरिंग वाले फ्रेंड देख रहे हैं तो मैं उनके लिए भी बता रहा हूँ, अगर डायल टोन नहीं आ रही है तो उनको क्या करना है। ये एक फ्यूज़ लगा हुआ है, आप मीटर की मदद से आपने जिस तरह इसको तो खोल लिया, आप ये प्लेट खोल ली आपने, फ्यूज़ की आपने कनेक्टिविटी देख लेनी, फ्यूज़ की कनेक्टिविटी कहाँ पे है। फ्यूज़ की कनेक्टिविटी इन दो पॉइंट्स पे है, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट। अब मीटर की मदद से आप ये ये बीप करना चाहिए, ये फ्यूज़ इसका मतलब ओके है, फ्यूज़ ओके है बिल्कुल। अगर ये बीप नहीं कर रहा है तो इसका मतलब ये जो फ्यूज़ है ब्रेक हो गया है बीच में से। आपको सिंपल क्या करना है, जहाँ तो अगर कोई रिपेयरिंग वाला भाई देख रहा है तो वो फ्यूज़ चेंज कर ले, नहीं तो आपको क्या करना है, ये जो टू एंड्स हैं जहाँ पे नीचे ये जो येलो लगा हुआ है, ये जो येलो ये फ्यूज़ है, इसके पॉइंट्स आपने देखना है ऊपर कहाँ है। अगर कोई घर में रिपेयरिंग करना चाहता है वो सोल्डरिंग आयरन की मदद से क्या करे, इन दो पॉइंट्स को फ्यूज़ नीचे लगा रहने दे, एक बारीक सी वायर ले सोल्डरिंग आयरन की मदद से जे वाला और जे वाला पॉइंट जहाँ फ्यूज़ लगे हुए हैं, जे वाला पॉइंट वो आपस में शॉर्ट कर दे। इससे क्या होगा कि ये उसकी डायल टोन आ जाएगी। अगर वो उसने फ्यूज़ ओपन है, उसने इसको शॉर्ट भी कर लिया, फिर भी डायल टोन नहीं आई, उसके बाद क्या है, उसके बाद आपने क्या देखना है कि ये एक वीडीआर लगा होता है, ये एक वीडीआर है, ये फ्यूज, ये जीनियर डायोड है जी, इसको वीडीआर भी बोलते हैं, जीनियर डायोड भी होता है। ये क्या होता है फ्रेंड्स, जब एक्सेस वोल्टेज आती है तो ये शॉर्ट हो जाता है, इनके दोनों एंड शॉर्ट हो जाते हैं और ये आगे एक्सेस वोल्टेज जाने नहीं देता। इस केस में क्या करना है आपको, सिंपल कटर की मदद से आप कटर लीजिए, आप कटर की मदद से आप इसका एक एंड आप इसका ये जो बी आर लगा हुआ है कटर की मदद से आप ए, आप कटर इस तरह बीच में फंसाइए और आप इसको इस तरह कीजिए और बी आर इसका जो है निकाल दीजिए। जैसे ही आप देखेंगे कि आप इसने बी आर आपने प्लेट से निकाल दिया तो आपकी जो सेट में डायल टोन चेक करेंगे, डायल टोन आ जाएगी। फिर भी मेरे कुछ फ्रेंड्स का क्वेश्चन होगा कि जैसे एक कोई पार्ट है वो प्लेट से निकाल ही दिया तो फिर भी फिर इसमें डायल टोन कैसे आएगी। ऐसा कुछ नहीं है मेरे भाइयों, ये जो बी आर, ये जो ब्लैक कलर का लगाया हुआ है, ये प्रोटेक्शन के लिए लगाया हुआ है कि अगर आगे अगर कोई करंट ज़्यादा आ गई है तो ये इसके दोनों एंड्स शॉर्ट हो जाते हैं। इससे क्या होता है कि एक्सेस सप्लाई आगे नहीं जाती है। आपको क्या करना है, इसका सोल्डरिंग आयरन की मदद से, ये तो मैं नए सेट में आपको बता रहा हूँ सारे कि क्या फॉल्ट आते हैं आपको क्या, क्योंकि मेरा टेन ईयर का एक्सपीरियंस है लैंडलाइन फ़ोन्स में। आपको क्या करना है, इसको मतलब ब्रेक कर देना है। इसका एक पॉइंट आप जैसे ही ब्रेक करेंगे उसके बाद आप चेक करेंगे तो आपकी इसकी डायल टोन आ जाएगी। फ्रेंड्स होप करता हूँ जो मैंने समझाया आपको अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा है तो please do subscribe and like my channel. उसके बाद आपने बहुत ही आराम से जिस तरह सेट खोला है तो आप उस सेट को बंद कर लीजिए। Thank you very much.